परमेशर के उत्सव में आपका स्वागत है हम इश्रमसी के दूसरे आगमन को गहराई में देख रहे हैं हमसे बाइबल का जो तूर्यों का उत्सव है उसके साथ मिला रहे हैं हमने सुना कि जैसे तूर्य बजेगी तो प्रभू अपने लोगों को इखटा करेंगे एक बहुत बड़े जहाज में जो अस्मान में है और इस समय परमेशर की दुलहन जो मरी हुई है और जो जिन्दा है दोनों के पास पुन्रथान का नया शरीर होगा हमने देखा कि वो वो समय नहीं है जब परमेशर अपने सिंहासन को इस पृत्वी पर स्तापित करेंगे हमने ये भी देखा कि ये वो समय भी नहीं है जब परमेशर और उनके दुलहन अस्मान में उड़ा लिये जाएंगे एक बार जब परमेशर का पुत्र अपने सिंहासन को स्वर्ख से छोड़ कर नीचे पृत्वी पर आते हैं तो वो यहीं पर रहते हैं ऐसे बहुत सारे वचन हैं जो कहते हैं कि परमेशर इस संसार में राज़ करने के लिए आएंगे और जब वो आएंगे हम भी उनके साथ इस संसार पर राज़ करेंगे मैं आपको कुछ उधारन दूंगी प्रकाशत कवाके 5 के 10 में जो बुज़र्ग लोग है वो परमेशर से कहते हैं कि आपने हमें याजग बनाया है और हम आपके साथ राज़ करेंगे ये शाय नौ के 6 में लिखा गया है कि प्रभू इशुमसीद दाउत के सिंहासन पर युगान युग तक राज़ करेंगे यहां लिखा है कि प्रभूता उनके कांधे पर होगी पत्रस ने प्रभू से पूछा हमारा इनाम क्या होगा कि हमने सब कुछ छोड़ के आपके पीछे आ रहे हैं इशुमसीद पत्रस से कह सकते थे कि तुम हमारे साथ हमेशा तक स्वर्ग में रहेंगे लेकिन प्रभू ने पत्रस से ये कहा कि ये उसका इनाम होगा परमेशन ने उनसे कहा कि आप में से जितने मेरे पीछे आए हैं आप सब को पुनरुथान के समय में 12 सिंहासन मिलेगा और उस पर बैठ कर आप इसराइल के 12 गोत्रों के उपर शासन करेंगे प्रकाशित का वाकिये 2 के 26 में प्रभू ने कहा है जो जय पाए और मेरे कामों के अनुसार अंत तक करता रहे उसे जाती-जाती के लोगों पर अधिकार दूंगा और इसी जगह प्रभू उनसे ये भी कहते हैं कि और वे लोग राजदन लिये हुए उन पर राज करेगा जिस प्रकार कुमार के मिट्टी के बर्तन चकना चुर हो जाते हैं ये मुझे संसार के राज़े की तरह दिखता है मुझे नहीं लगता कि स्वर्ग में ऐसे कोई राज़े है जिसे लोहे का राजदन चाहिए या जिसे हजारों मिट्टी के बर्तन की तरह चकना चूर करना पड़ेगा प्रकाशित कवाकिये 2.26 के जो वचेन है उसमें सबसे दल्चस बात ये है जब प्रभू ने जैपाने वालों के बारे में वो वाइदे को कहा तो वो भजन संकिता 2 से बोल रहे थे भजन संकिता 2 में भजन संकिता का लेकक ये पूछते है जाती जाती के लोग क्यूं हुलर्ड मचाते हैं और देश-देश के लोग व्यर्थ बाते क्यूं सोच रहे हैं यहोवा और उसके अभिशिक्त के विरुत पृत्वी के राजा मिलकर और हाकीम आपस में समति करते रहते हैं बजन संगिदा दो में हम देखते हैं कि उन लोगों के जो दुष्ट विचार है उसके उपर प्रभू हसते हैं और वो उनसे ये कहते हैं मैं तो अपने ठहराए हुए राजा को अपने पवित्र परवत सियोन की राजग्यदी पर बैठा चुका हूं प्रभू अपने पुत्र से कहते हैं कि तू मेरा बेटा है और आज मैंने तुझे जन दिया है और प्रभू अपने पुत्र से कहते हैं मुझ से मांग और मैं जाती जाती के लोगों को तेरी समती होने के लिए और दूर दूर के देशों को तेरे निजभूमी बनने के लिए दे दूंगा स्वर्प परमेशर का ही है लेकिन परमेशर अपने पुत्र से कहते हैं कि तुमारा जो समपती है वो ये पूरा फृत्वी और सारे राजे है और प्रभून से कहते हैं कि तुने लोहे के डंडे से टुकड़े टुकड़े करेगा और कुमार के बरतन के समान उन्हें चकना चूर कर डालेगा तो कौन इसके योग यह है कि इस पृत्वी को वापस ले ले सिर्फ वही मेमना जो मारा गया था सिर्फ वही इसके योग यह है कि इस पृत्वी को अपने उपर ले ले अगर आप प्रकाशित कवा के 2 के 26 को पढ़ेंगे तो आप अच्छी तरह समझ पाएंगे यहां हम देखते हैं कि परमिश्व हम से कहते हैं कि अगर आप जय पाएंगे और मेरे कामों के अनसर अंत तक करते रहेंगे तो मैं आपको जाती-जाती के लोगों पर अधिकार दूँगा और आप लोहे के राजदन लिये हुए उन पर राज करेंगे और जिस प्रकार कुमार के मिट्टी के बरतन चकना चूर हो जाते हैं मैं भी आपको ऐसे अधिकार दूँगा जो मुझे पितार ने दिया है तो प्रभू अपना जो अधिकार है उसे भजन संगीता दो में पाते हैं और प्रकाश्चित के वाकियों दो में उसे हमें देते हैं और उनने बारा चेलो को कहा कि वो बारा सिंहासन पर बैठ कर इस्राइल के बारा गोत्रों के उपर राज करेंगे आये हम जकरिया 14 उसके आट और नवे वचन को देखें अगर आप आट और नौ वचन के पहले पड़ेंगे तो हम देखते हैं कि प्रभू की जो कदम अभी जैतुन के परवत पर पड़े हैं और जैतुन का परवत दो भाग में बढ़ गया है हम देखते हैं कि जैतुन के परवत के उपर इश मसी के छिदे हुए कदमों के पड़ने के बाद ये वचन बोले गया है और हम इसे प्रकाशत कवा के ग्यारा पंद्रा में पड़ते हैं जगत का राज हमारे प्रभू का और उसके मसी का हो गया और वे युगान्योग राज करेगा तो ये बहुत है ज़रूरी है कि दुल्हन अपने मन को बदल ले कि वो छुडाए जाएगी लेकिन उसे ये सोचना है कि वो मसीहा के साथ राज करेगी मैं पूरी तरह से समझ सकती हूँ कि आप क्यूं इस संसार के दर्द और सताव से बचना चाहते हैं लेकिन अगर पिता ने अपने पुत्र को इस संसार के ओपर अधिकार दिया है कि वो इस पर राज करें तो क्या आप उनके पास नहीं बैठना चाहेंगे जब प्रभू ने अदम को बनाया तब परमेशर ने कहा कि मनुश का अकेले रहना अच्छा नहीं है अदम को इस संसार पर राज करने के लिए परमेशर अधिकार दे सकते थे लेकिन प्रभू जानते थे कि आदम बहुत खुश होता अगर उसके साथ उसके साथ सयोग देने के लिए कोई होता तो प्रभू ने आदम के एक तरफ से खोल दिया और उनके शरीर से ही उनकी दुलहन को बनाया इबरानी भाशा में उस शब्द को एजएर कहते हैं जिसका मतलब है आदम के लिए एक सहायक और इशु मसी के शरीर में जो सबसे आखरी घाव इस संसार ने दिया वो है उनके शरीर के एक बाग को खोलना पॉल उस कहते हैं कि इशु मसी को दूसरा आदम कहा गया था और जिस प्रकार परमेशन ने आदम के पसली में से उसके लिए एक दुलहन को लिया इसी प्रकार इशु मसी जो दूसरे आदम है उनकी पसली से इस अंदम समय के दुलहन को परमेशने निकाला प्रियो परमेशर के पास आपके लिए एक ऐसी बात है जो इस संसार से सिर्फ छुटकारा लेकर भागने से भी बहुत ही मैधवपून है परमेशर के पुत्र इतने महिमा में है कि वो पूरे संसार को अपने आप से शासन करके एक अच्छा काम कर सकते हैं लेकिन वो अपने साथ एक सैयोगी, एक दोस्ट और एक दुलहन को चाते हैं उन्होंने उसे अपने लहू से ही खरीदा क्या आपको याद है मैंने आपको बताये कि उन्होंने अपने यहूदी शादी का जो पत्र है उस पर अपने लहू से हक्षास्तर किया वो एक ऐसे मनुश है जो सम्बंद को चाते हैं उनके लिए अच्छा नहीं था कि वो अकेले रहे और पिता चाते हैं कि उनको एक दुलहन दे क्या आपको याद है कि फसे के पर्फ के बाद जब उन्होंने तीसरा प्याला दाक्रस का पिया था आखरी प्रभुबोच के दौरान उनके मृत्यू से बिलकुल पहले उन्होंने उस आखरी प्याला को पिया और कहा कि जो भी मेरा है वो आपका है यहां तक कि मेरा दे भी और वो चाहते हैं कि उनका राज इस संसार में स्तापित हो और उनकी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे ही इस पृत्वी पर भी हो जब चेले लोग ने इश्व मसी से पूछा कि हमें प्रात्ना करना सिखाओ तो प्रभू ने यही उन्हें सिखाया उन्होंने का हे हमारे बाप तुझ जो अस्मान पे है तेरा नाम पाक माना जाए उन्होंने का कि आपका राज इस संसार में आए और जिस प्रकार स्वर्ग में आपकी इच्छा पूरी होती है वैसे ही इस पृत्वी पर भी पूरी हो अगर प्रभू ने ऐसे प्रातना किया तो क्या आपको नहीं लगता कि पिता उनके प्रातना का उत्तर देंगे इन दिनों में क्या अभी उनकी इच्छे इस संसार में पूरी हो रही है ने ये संसार पूरा विरोध से भरा हुआ है क्या उनका राज इस संसार में आगया है सिर्फ एक छोटे से भाग हमारे हिरदे के अंदर आया है लेकिन इस संसार के जो दुष्ट प्रभावे इस संसार के जो दुष्ट राजे है उनके उपर नहीं आए प्रकाशत का वाक्य में प्रभू की जो प्रातना है उसका उत्तर आएगा इस संसार का जो राजे है वो परमेश्व का राज और मसीहा का राज बन रहा है और वो चाहते हैं कि हम उनके साथ इस सारे संसार के राजों के उपर शासन करें और अगर अभी आप उनके साथ अराधना में, प्रातना में और विंती में उनके सहभागी होंगे तो प्रभू जब वापस आएंगे तो वो आपके साथ सहभागी होंगे आएम प्रातना करें प्रभू हम इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि आप वापस आके इस संसार के जो राज्य है उसे उल्टा कर दे हम आपके से भागी होना चाहते हैं और आपके साथ शासन और राज करना चाहते हैं आत्मा और दुलन कहें आप प्रभू आत्मा आपके सासर के इस संसार के साथ शासने आपके आपके साथा निंट्य। आर एमेल एडिए इस प्रोग्राम्स.Himdi.ANGELTV.org अगर आप इस कारिक्रम से आशित शित हैं तो अपनी गवाई और विचार हमें इस पते पर भेजिए एंजल टीवी विल्लिवाकम चलनाइग 6000049 तामलदारू भारत हमारा इमेल आईडी है programs.hindi at angel tv.org ट्राइब.